हजारों साल हो गए लेकिन प्रभुराम प्रभुकर्ष्णा इनकी गाथाएं आज भी समाज जीवन को चेतना देती रही प्रेरणा देती रही आज नवरात्री के पावन परवखे बाद विज्या दस्वी के पर्वपर रावन दहन की परंपरा है ये रावन दहन उस परंपरा का हिस्सा है लेकिन एक नागरी के नाते समाज जीवन में ये जो रावन प्रभुक्ति होती है उसको विनास करने के लिए भी समाजने निरंतर जागरित प्रयास करने होते है और ऐसे उत्सव से सिर्फ मनोरंजन नहीं कोई मक्सद बनना चाहिए। ऐसे उत्सव से कुछ कर गुजरने का संकल्प बनना चाहिए। कोई कल्पना कर सकता है का अध्या से पहने हुए बस्त्र पहन करके निकले हुए प्रभुरां पुरे रास्ते चलते चलते संगरन शक्ति का इतना बड़ा कौशल ने पता देते हैं कि स्री लंका विजय में समाज के हर तपके के वेक्ति उनके साथ जुड़ गए नर भी प्रकृती भी ने उनको साथ दिया लोग संगरहा के कितनी बड़ी अध्भुत शक्ति होगी तब प्रभु राम चेंद्रजी ने इतने बड़े सामर्थे को अपने साथ जोड़ा होगा और विजय प्राप्त करने के बाद भी उसी नम्रता के साथ जंद समाज को अपने जब भारत आजादी के 75 वर्ष मनाएगा हम भी कोई संकल्प करे हम भी कोई सिद्धी के लिए रास्ता चुने और 2022 तक एक नागरिक के नाते देश को कुछ न कुछ सकारात्म योगदान दे कुछ न कुछ कॉंट्रिबिशन करे हम 2022 आजादी के 75 साल को महापुरुषों ने इस सपनों से स्वतंतरता दिलाई उसके अनुरुप बना पाएंगे और इसलिए प्रभु राम जी की तरह हम भी कुछ संकल्प लेने का ब्रत ले करके चले यही मेरी आप सबको बहुत बहुत शुप कामना है फिर एक बार आप सबको विज्यादश्मी की बहुत बहुत